So first of all बात कर लेते हैं टीम मायावी को लेके तो आज मायावी का एक प्लेयर TDM में लाइव बैन हुआ वो आप उन स्क्रीन देख सकते हो इस पे ग्लोबल स्पोर्ट्स के ओनर ने कहा कि उनके प्लेयर अभी अपने घर से खेल रहे है और वो फिगर आउट कर रहे है कि ID 30 Mins के लिए बैन क्यू हुई उनकी पूरी चैट आप उन स्क्रीन पढ़ सकते हो अगली न्यूज निकल के आती है BGMI को लेके तो आज क्राफटन ने प्रेस कॉन्फरेंस में रिवील किया कि BGIS की टॉप 8 टीम्स कंपीट करेगी कोरियन टीम्स के साथ और साथ में ये भी कहा कि दिवाली के पहले कुछ बड़ी चेंजस आने वाली है BGMI में जिससे कोरियन मैच मेकिंग होने के चांसेज बढ़ जाते है आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में